गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम सब्जेक्ट इंग्लिश क्लास-UKG में स्मॉल लेटर्स एम तक हम कर चुके हैं। आज हम स्मॉल लेटर एन करेंगे। तो एन हमने कैसे लिखना है? पहले बीच वाली लाइन में पेंसिल रखो, वन टू, इसको टू टाइम्स ऐसे करना है। फिर ये क्या बन जाएगा? N. N for nest, nest mean घोंसला। बीच में पेंसिल रखो, वन टू, टू टाइम्स इसको राइट करना है ऐसे। N, N for nest, nest mean घोंसला। वन टू, बीच वाली लाइन में लिखना है हमने एन को। N, N for nest, nest mean घोंसला। वन टू, हमने एम को थ्री टाइम्स लिखा था और एन को टू टाइम्स ऐसे करना है। One two, N for nest, nest mean घोंसला। इसके साथ साथ आज हम अगेन पार्ट्स ऑफ बॉडी करेंगे। सो हम पहले कर चुके हैं, आज हम दोबारा करेंगे। तो फर्स्ट हमारी स्पेलिंग थी आई की, E Y E, eye. Eye means आँख, आई मीन्स आँख। सेकंड थी हमारी E A R, ear, ear means कान। Third N O S E, nose, nose mean नाक। फोर्थ है हमारी A R M, arm, arm means बाजू। फिफ्थ है L E G, leg, leg means टांग। सिक्स्थ है हमारी F double O T foot. Foot means पैर। तो ओके बच्चों, आज हम यहीं तक करेंगे। तो आपका आज का क्या वर्क है, आप सभी बच्चों ने स्मॉल लेटर एन का हाफ पेज राइट करना है and parts of body six write करने हैं एंड लर्न करने हैं। Thank you.